नमश्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर तो आज मैं आपके लिए लेके आए हों Microtect का एक premium series वाला model जिसका नम Merlin model है और ये एक premium series वाला इनवर्टर है दोस्तों आज इसका हमरे रिवियू करने वाले हैं दोस्तों जैसा कि आप दे सकते हैं इन्होंने यहां पर on-off का switch प्रोवाइड किया गया है और साथ में इन्होंने कई option बताये हुए हैं मारे main zone के, UPS on, charging का, overload, battery low और CBTRP दोस्तों मैं बता दूँ कि इसमें कहीं सारे model आते हैं तो मैं आपको ही recommend करूँ कि आप sign wave वाला यह option यू चूज करें दोस्तों मैं बता दूँ जो जिन लोगो sign wave नहीं पता जो sign wave technology होती है वो हमारी जब light जाती है जो वाज करने लगते हैं हमारे पके और tube वो sign wave technology में नहीं करेंगे वो विल्कुल ही smooth चलेंगे और साथ में एक बारी overview कर लेते हैं यहां पर इन्होंने microtek का logo दिया गया है आप देख सकते हैं और यहां पर help line number दिया गया है आपको आप और जिस्टर से भी नहीं करा सकते हैं जा फिर अपनी dealer से भी बात कर सकते हैं और एक बारी पीछे से overview कर लेते हैं आप देख सकते हैं इन्होंने पीछे cooling fan प्रोवाइड किया गया है इन वर्टर को ठंडा रखने के लिए और साथ में इन्होंने कोई option बताया गया है आप देख सकते हैं इन्होंने अलग-लग बताया गया है charging voltage high या standard आप गर्मियों में high कर दीजिए charging और साथ में input voltage बताया गया है आपको standard या narrow और साथ में charging current पताया गया है standard या high ये दोस्तों अपनी needs के साथ से आप अरजेस्ट कर सकते है और यहां पर आपको fuse का प्रोवाइड किया गया है और ये मेंस की switch दोस्तों मैं इसकी pricing की बात करूँ तो ये आपको market में सानी से 4500 से लेकर 5000 तक पड़ सकता है जो कि इसे बहुत ही जासो टेबल मनाएगा और अपने बाकी model से भी बहुत ही जादा शाणदर quality है तो दोस्तों मैं आपको ये रिकमेंट करूँगा कि आप Microtek का मर्दिन model ही चुने क्योंकि इसकी look भी बहुत चांदार है और साथ में इसकी service भी बहुत बढ़िया है तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतने अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज आप वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद।